हेलो गाइस, मैं हूं प्रीति और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel IQ students point and school of open learning की तरफ से Subject चेंज करने से रिलेटेड एक न्यू नोटिस पब्लिक किया गया है। तो आइए जानते हैं क्या है उस नोटिस में और क्या प्रोसेस रहेगा आपके Subject चेंज करने का। मींस अगर कोई स्टूडेंट, मान लीजिए अगर किसी ने एजुकेशन ले लिया है और अब वो एजुकेशन में स्टडी नहीं करना चाहता, वो अपना Subject चेंज करना चाहता है, तो इसी से रिलेटेड एक न्यू नोटिस जो है वो पब्लिश किया गया है, राइट। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आप SOL के ऑफिशियल वेबसाइट को लॉगिन करोगे। वेबसाइट लॉगिन करके यहाँ कंटिन्यू टू वेबसाइट पे क्लिक करना है आपको। जब आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो Notification वाले सेक्शन में यहाँ पे देखिए, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे होगे, यहाँ पे लिखा हुआ है Notification regarding last date for Subject change course for all courses has been extended. ठीक है, तो इस नोटिस को आप ओपन कर लोगे। नोटिस ओपन करने के बाद आपको ये नोटिस जो है वो डाउनलोड कर लेना है। देखिए 5 तारीख को ये नोटिस पब्लिश किया गया है। ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है the last date for change of Subject and courses for all courses has been extended up to 20 January 2021। Means 20 तारीख तक आप जो अपने सब्जेक्ट्स हैं वो चेंज कर सकते हैं। This should be notify on their website for the information to student, right. तो 20 तारीख तक आपको क्या करना है, अगर आप अपना Subject चेंज करवाना चाहते हो तो आप डायरेक्ट SOL में जाके वहाँ से अपना Subject या फिर अपना कोर्स जो है वो चेंज करवा सकते हो अपने कैंपस में जाके। जो भी कैंपस हो आपका, साउथ कैंपस या नॉर्थ कैंपस, तो अपने कैंपस के अकॉर्डिंग आप वहाँ जाएंगे। वर्किंग डेज में आपको जाना है, मंडे टू फ्राइडे, राइट। और जाके 10 से 5 बजे के बीच में आपका जो कोर्स होगा या Subject जो भी चेंज करवाना होगा उसके लिए आप एप्लीकेशन दोगे। वो क्या प्रोसेस रहेगा वो डायरेक्ट आपको कैंपस में वो लोग बता देंगे। ठीक है, तो वहाँ जाके अपना कोर्स आप चेंज करवा सकते हो, राइट। तो ये छोटी सी Information थी आप सबके लिए। आई होप आपको यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट जानने को मिला होगा। सो आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks for the watching this and best of luck all guys.